हेलो फ्रेंड, दोस्तों आज के इस वीडियो में आपके साथ में घर की किचन की जितनी भी गंदी चीज़ें हो जाती है उनको साफ़ करने का बहुत ही आसान तरीका शेयर कर रही हूँ। पूरा वीडियो देखेगा दोस्तों, काफ़ी चीज़ों को मैंने यहाँ पर क्लीन किया है, वो भी चुटकियों में। कितनी भी गंदी हो, चिपचिपी हो, आपकी जो सफ़ाई हो बिल्कुल झटपट हो जाएगी बिना मेहनत के, बिना परेशानी के। तो वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। तो मैंने यहाँ पर लिया गर्म पानी और किसी गर्म बाल्टी में गर्म पानी ले लें। उस पर डालेंगे हम चार से पाँच चम्मच कास्टिक सोडा। और इसको दोस्तों ध्यान रखें, इसको हाथ से इस्तेमाल ना करें क्योंकि कास्टिक सोडा बहुत तेज़ होता है। और ये देखिए दोस्तों कितनी चिपचिपी और कैसी हो गई है यहाँ पर ये चिमनी के फ़िल्टर। तो इस चिमनी के फ़िल्टर को हम इसमें डाल देंगे पानी के अंदर। और जैसे मैंने इसको डाला पानी के अंदर, इसका जितना भी ऑयलीपन था, चिपचिपापन था, और ये बिल्कुल क्लीन होने लगा था। आप खुद देख सकते हैं दोस्तों इसका रिएक्शन। तो पानी मैंने इसमें और ऐड कर दिया था क्योंकि पानी मुझे कम लग रहा था। और देखिए दोस्तों कैसा इसका रिएक्शन हो रहा है और इसका जितना भी जिद्दीपन है फिल्टर्स का, ग्रीसीपन है, ऑयलीपन है, सारा का सारा दोस्तों अपने आप छूट जाएगा। आपको कुछ भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं होगी दोस्तों। दिवाली आ रही है, फटाफट से इस वीडियो को शेयर कीजिए और सारी की सारी चीज़ें घर की क्लीन हो जाएगी दोस्तों बिना मेहनत के। तो आधे घंटे तक इसको पानी के अंदर रहने दें फ़िल्टर को। और इसके बाद आप देखिए दोस्तों जितना भी इसका ऑयली ग्रीसीपन था, देखिए चुटकियों में दूर हो गया। ना ही आपको ब्रश लगाना, ना ही आपको स्क्रब करना, कुछ भी आपको इसमें करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। देखिए बहुत हद तक फ़िल्टर हमारे 90 परसेंट फ़िल्टर साफ हो गए। मैंने यहाँ पर अब स्क्रब ले लिया है। जहाँ पर जालियाँ थी हल्की हल्की, वहाँ पर मैंने इसको हल्का सा ऐसा स्क्रब कर दिया है ताकि वो ऑयली है, ग्रीसीपन है, वो सब निकल जाएगा। ये देखिए बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों फ़िल्टर को साफ करने का। यदि आपके पास कास्टिक सोडा ना हो तो आप एक आता है पाउच टेन रुपीज़ वाला ड्रेन क्लीनर, जो हम अक्सर यूज़ करते हैं हमारे किचन के जो होते हैं ना, या नाली साफ करने वाला आता है पाउडर, उससे भी दोस्तों आप साफ कर सकते हैं। यदि आपको कास्टिक सोडा आपको ना मिले तो आप उससे भी साफ कर सकते हैं, तो उससे भी ये इजीली जो है क्लीन हो जाएगा। फिर मैंने यहाँ पर डाला दोस्तों विम जेल, इसको अच्छे से मैंने क्लीन कर लिया है, मांज लिया है बड़े तरीके से। और देखिए बिना मेहनत के आसानी से चिमनी के फिल्टर है दोस्तों बिल्कुल क्लीन हो गए हैं। और आज का आपका वीडियो अच्छा लगा और दोस्तों लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। अब इसको धूप में रखने के बाद ही आप इसको फिल्टर को ऐड उसमें डालें चिमनी के अंदर। उसके बाद देखिए दोस्तों गैस चूल्हा भी हमारा यूज़ करते करते ना बहुत ज़्यादा ऑयली चिपचिपा हो जाता है। देखिए जिसको हम ज़्यादा यूज़ करते हैं वो बहुत ज़्यादा देखिए कितना गंदा हो गया है। तो मैंने यहाँ पर दोस्तों एक ऑनलाइन लिया है ये एडवांस ऑयल रिमूवर, क्योंकि हम दोस्तों मैंने सोचा क्यों ना इस बार इससे ड्राई करते हैं, तो घर पर हम स्क्रब करते हैं, विम जेल से साफ़ करते हैं, पर मैंने आज इससे ड्राई किया, बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिला मुझे इससे साफ़ करने से। और कई और देखिए मैंने यहाँ पर इसके ऊपर स्प्रे कर दिया है और पंद्रह मिनट की तक इसको ऐसे छोड़ रखने दें। उसके बाद पंद्रह मिनट के बाद ये देखिए जितना भी जिद्दीपन था ना इसका, वो इतने इजी तरीके से निकल गया है दोस्तों। और इसके साथ एक स्क्रब भी आया था रेड कलर का, तो बहुत आसान तरीके से देखिए कितना भी आपका गैस चूल्हा गंदा हो गया हो, चिपचिपा हो गया हो, तो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा दोस्तों। हम क्या करते हैं, इसके यहाँ पर स्टील लगाना है, यहाँ पर यहाँ पर हम स्क्रब करते हैं, उसकी वजह से क्या होता है ना, वहाँ पे स्क्रैच आ जाते हैं और फिर हमारा गैस चूल्हा ना जल्दी ख़राब होने लगता है। पर कभी-कभी दोस्तों आप इससे रिमूवर से साफ़ कर सकते हैं और इसे साफ़ करने से आपका गैस चूल्हा है बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो जाएगा, एक अलग ही शाइनिंग सी आएगी, बिल्कुल नई सी शाइनिंग आ जाएगी इसके अंदर, जैसे कोई आप नया गैस चूल्हा लेकर आए हो। फिर यहाँ पर मैंने बच्चों वाले ब्रश से हल्का हल्का साइड में कर दिया, क्योंकि यहाँ पर नट बोल्ट लगे थे तो यहाँ पर भी कुछ कुछ ऐसा जम गया था, तो मैंने यहाँ पर ब्रश कर दिया। तो ये देखिए दोस्तों कितने आसान तरीके से हमारा कितना भी गैस चूल्हा गंदा हो गया हो बिल्कुल साफ हो जाएगा इस ट्रिक से। फिर मैंने यहाँ पर ब्रश बटन के ऊपर भी अप्लाई कर दिया, ब्रश लगा दिया, तो एक नई सी चमक आ गई थी दोस्तों। ये देखिए मैंने यहाँ पर कुछ स्क्रब नहीं किया, कोई जो आता है ना तार वाला उससे बिल्कुल भी नहीं किया है दोस्तों। और कितने आसान तरीके से हमारा जो है कितना भी गैस चूल्हा गंदा हो गया हो बिल्कुल साफ हो जाएगा। अब हम दोस्तों साफ करेंगे तवे को। तवा यूज़ करते करते ना देखिए इसकी साइड की एजेस है ना वो बहुत ज़्यादा कड़क सी हो जाती है, तो मैंने यहाँ पर तवे को गर्म कर लिया है। इसमें डाला एक चम्मच नमक और अच्छा तेज तवा गर्म हो गया है। आप कोई भी ले ले स्पैचुला नुकीला वाला और साइड को वैसे खुरचेंगे। और एक बात का ध्यान रखें दोस्तों, आंखों से बचा के रखें, क्योंकि मेरी आंखों में लग गया था एक, तो आंखों को बचा के रखें, आंखों में चश्मा पहन के करें। और देखिए जिसके भी साइड के एजेस थे ना वो बिल्कुल छूटने लगे थे दोस्तों। ये देखिए तो बहुत ही आज अच्छी अच्छी ट्रिक लेकर आई हूँ दोस्तों। प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। देखिए बहुत इसके जो साइड के एजेस थे वो निकल गए थे दोस्तों, एंड इसको हम साफ़ कर लेंगे। तो ये हमारा तवा बिल्कुल देखिए साफ़ हो गया है दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना। और ये देखिए दोस्तों हमारे ये एग्जॉस्ट कितना चिपचिपा है, इसको साफ़ करने में ना मुझे ऐसा लगा था कि यार इसको मैं साफ़ ना करूँ, बट इतना चिपचिपा हो गया है, इतना ऑयली है, इतना ग्रीसी है कि इसको हाथ लगाने में ना मेरे पूरे हाथ ऐसे ख़राब से हो गए थे। और ये तीन साल से ना बंद रखा हुआ था मेरे यहाँ पर, मैंने बिल्कुल ध्यान नहीं दिया कि ये रखा हुआ है, क्योंकि हम जहाँ भी आते वहाँ पर हमको चिमनी मिल रही थी। फिर मैंने इसको साफ़ किया, वो भी आसान तरीके से। टब में टब में डाला मैंने यहाँ पर गर्म पानी, बहुत ही कम डालिएगा पानी इसमें। डाला मैंने यहाँ पर कास्टिक सोडा, तीन चम्मच डाला कास्टिक सोडा। और ध्यान रखें इसकी मोटर में पानी नहीं जाना चाहिए, वरना मोटर ख़राब हो सकती है। और ये देखिए दोस्तों चुटकियों में जितनी भी सारी घर की किचन की जो भी है गंदी चीज़ हो गई है बिल्कुल साफ़ हो जाएगी बिना मेहनत के, आसान तरीके से। ये देखिए कितना पानी गंदा हो गया है, जितना भी एग्जॉस्ट का गंदा था, चिपचिपा था, ये कितना अपने आप छूट गया है दोस्तों। मैंने यहाँ पर ब्रश भी अप्लाई कर दिया ताकि ये एकदम साफ़ हो जाए। और कितना गंदा पानी निकला है दोस्तों ये। बहुत आसान तरीके से एग्जॉस्ट भी हमारा देखिए कितना साफ़ सा लग रहा है दोस्तों। पहले कैसा था ये, अब बस इसको हम इजी कर लेंगे। और देखिए पानी कितना गंदा हो गया है और बहुत कुछ हमारा जो है एग्जॉस्ट क्लीन हो गया है दोस्तों। अब मैं यहाँ पर इसके मोटे मोटे जो थे ना वो इसको निकाल लिए मैंने यहाँ पर। और गर्म पानी में डाला मैंने यहाँ पर कास्टिक सोडा, क्योंकि ये इतना चिपचिपा हो गया था ना कि इसको साफ़ करने में ना <clears throat> आज मेरे को थोड़ा गला बैठ गया है मेरा। तो यहाँ पर <clears throat> मैंने डाला कास्टिक सोडा और इसमें ब्रश में इतना ऑयलीपन हो गया था ना कि बिल्कुल भी साफ़ नहीं हो रहा था। फिर मैंने जैसे ही इसमें डाला पानी के अंदर, ये तुरंत ही क्लीन हो गया। मतलब इतना ज़्यादा चिपचिपा हो गया था ये फ़ैन। फिर मैंने इसको ना ऐसे रिमूव किया, हल्का ब्रश लगा लगा कर इसमें डालकर डिप कर करके। देखिए इस तरह से मैंने पूरे फ़ैन को क्लीन किया दोस्तों। आप चाहो तो इसको खोल कर अच्छे बड़े तरीके से कर सकते हैं, बट मुझे इसको रखना था दोस्तों, क्योंकि मेरे यहाँ पर ऑलरेडी चिमनी लगी हुई है यहाँ पर। <clears throat> और फिर देखिए, फिर मैंने यहाँ पर चाकू की हेल्प से ना साइड साइड के, फिर मैंने यहाँ पर देखिए चाकू से ना ऐसे क्लीन किया इसको, तो ये ईजिली निकल रहा था दोस्तों। फिर पंखुड़ी को भी मैंने यहाँ पर चाकू की हेल्प से ना इसकी छुटाने की कोशिश की इसको। और पानी का इस्तेमाल दोस्तों बहुत कम कीजिएगा, वरना ख़राब हो सकता है आपका फ़ैन। और ये कुछ इस तरह का देखिए दोस्तों हमारा फ़ैन क्लीन हो गया था। आज की आपको वीडियो अच्छी लगी हो दोस्तों तो लाइक शेयर ज़रूर से कीजिएगा, सब्सक्राइब करना, फॉलो करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.